Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। दीपावली और छठ पूजा बाद खुलेगी पहली से पांचवीं तक के स्कूल। दीपावली और छठ पूजा तक कोरोना संक्रमण की रफ्तार काबू में रही तो फिर से पहली से पांचवीं तक के स्कूल भी खोले जाएंगे। बता दें इस बाबत मुख्यमंत्री Hemant Soren भी काफ़ी संवेदनशील हैं। मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने सोमवार को बेड़ो स्थित डीएवी विवेकानंद पब्लिक स्कूल में पासवा के प्रखंड पदाधिकारियों द्वारा आयोजित सम्मान समारोह में उक्त बातें कही। डॉक्टर उरांव ने कहा कि निजी स्कूलों को मान्यता देने के संबंध में पूर्ववर्ती सरकार में बनाए गए नियम में भी ढील देने को लेकर वह मुख्यमंत्री और शिक्षा विभाग के अधिकारियों से बातचीत कर रहे हैं। झारखंड में हर साल बैद्यनाथ महोत्सव, केंद्र सरकार देगी पैसा। सोमवार को दिल्ली में गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे के साथ सांस्कृतिक मंत्रालय के सचिव गोविंद मोहन समेत अन्य अधिकारी की बैठक हुई। तय किया गया कि कोलकाता के जोनल सेंटर के बाद सांस्कृतिक मंत्रालय का सब सेंटर देवघर में खोला जाएगा। इससे स्थानीय भाषा जैसी संताली, संस्कृति, खोटा, बंगाली, मैथिली, अंगिका, भोजपुरी का विकास होगा। बता दें इन भाषाओं को बढ़ावा देने के लिए कई कार्यक्रम होंगे। निर्णय लिया गया देवघर में प्रत्येक वर्ष बैद्यनाथ महोत्सव आयोजित करने के लिए सांस्कृतिक मंत्रालय फंड मुहैया कराएगा। इसका आयोजन महाशिवरात्रि के आसपास होगा। मुख्यमंत्री ने कहा राज्य सरकार युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराने में जुटी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि कोरोना महामारी से उबरने के बाद राज्य सरकार युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराने में जुट गई है। झारखंड लोक सेवा आयोग के माध्यम से जहां कई पदों पर नियुक्ति परीक्षाएं आयोजित की जा रही है, वहीं निजी क्षेत्रों में भी बड़े पैमाने पर रोजगार उपलब्ध कराया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने खूंटी एवं जमशेदपुर कल्याण गुरुकुल से प्रशिक्षण प्राप्त युवाओं के बीच नियुक्ति पत्र वितरित करने के बाद ये बातें कही। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार खिलाड़ियों को तैयार के उन्हें देश विदेश भेजने का काम करेगी। मुख्यमंत्री ने प्रशिक्षण प्राप्त युवाओं को सौ रोजगार कराने का भी सुझाव देते हुए सरकार की ओर से 25 लाख रुपए तक के लोन में सब्सिडी देने की बात कही। झारखंड में पंचायत चुनाव की तैयारियां तेज। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां तेज कर दी है। इस क्रम में राज्य निर्वाचन आयुक्त डीके तिवारी ने सोमवार को सभी उपायुक्तों व पुलिस अधीक्षकों के साथ बैठक कर चुनाव की तैयारियों की जानकारी ली तथा महत्वपूर्ण निर्देश दिए। उन्होंने आयोग द्वारा सौंपे गए सभी कार्यों को पर्व त्यौहार से पूर्व पूरा करने के निर्देश भी दिए। बता दें राज्य निर्वाचन आयोग ने कुल चौदह बिंदुओं पर पंचायत चुनाव की तैयारियों की जानकारी ली। भाजपा ने हेमंत सरकार पर पिछड़े वर्ग के सर्वे का बनाया दबाव। जातिगत जनगणना को लेकर दिल्ली तक की परिक्रमा और इसे लेकर छिड़ी गंभीर बहस के बीच पिछली सरकार में जारी एक पत्र के जरिए भाजपा ने पिछड़े वर्ग के सर्वेक्षण की मांग उठाई है। बता दें रघुवर सरकार में 14 फरवरी 2019 को जारी इस पत्र में राज्य में पिछड़े वर्ग के सर्वेक्षण की बात कही गई थी। योजना एवं वित्त विभाग के तत्कालीन अपर मुख्य सचिव ने यह पत्र राज्य के सभी उपायुक्तों को जारी किया था। हालांकि सर्वेक्षण चुनाव की वजह से नहीं हो सका था।
अब इस पत्र को लेकर भाजपा ने सरकार पर सवाल उठाया है। शिक्षकों को कॉलेज में देने होंगे रोज पाँच घंटे। अब विश्वविद्यालय व कॉलेजों में शिक्षकों को प्रतिदिन न्यूनतम पाँच घंटे अनिवार्य रूप से बिताने होंगे। बता दें, शिक्षकों का कार्यभार निर्धारण कर दिया गया है, जिसके तहत उन्हें सप्ताह में न्यूनतम 40 घंटे विश्वविद्यालय या कॉलेज में देने होंगे। राज्य सरकार ने यूजीसी रेगुलेशन 2018 के आलोक में उच्च शिक्षा में गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए नियमावली लागू की है, जिसमें यह प्राविधान किया गया है। यह नियमावली अधिसूचित कर दी गई है। लागू नियमावली के अनुसार शिक्षकों के लिए प्रतिदिन कम से कम दो घंटे छात्रों को सलाह देने के लिए निर्धारित किए गए हैं। चाईबासा में ब्रेन मलेरिया से जवान ने तोड़ा दम। चाईबासा में पदस्थापित फिर एक जवान की ब्रेन मलेरिया से मंगलवार की मौत हो गई। बता दें, 20 दिनों के भीतर ही उस इलाके में पदस्थापित झारखंड जगुआर के दूसरे जवान ने भी ब्रेन मलेरिया के कारण दम तोड़ दिया है। हवलदार गोपाल कुमार तमांग जयपवन के जवान थे और वर्तमान में झारखंड जगुआर में पदस्थापित थे। उनका इलाज हेल्थ केयर पॉइंट अस्पताल रांची में चल रहा था। ये झारखंड जगुआर के असाल्ट ग्रुप 21 में पदस्थापित थे। मंगलवार को इलाज के दौरान इनकी मौत हो गई। ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अब 350 लोग टेस्ट दे सकेंगे। अब ड्राइविंग टेस्ट के लिए जिला परिवहन कार्यालय की ओर से लोगों को कुछ राहत दी गई है। बता दें, अब स्लॉट बुकिंग की संख्या में कुछ आंकड़ों में तब्दील की गई है। कल तक 230 लोग ही ड्राइविंग टेस्ट में शामिल हो सकते थे, लेकिन अब मंगलवार से हर दिन 350 लोग टेस्ट दे सकेंगे। बता दें, कोरोना महामारी के कारण ड्राइविंग टेस्ट देने वालों की संख्या में अच्छी खासी कटौती की गई थी। भीड़ अधिक न हो इसलिए इनकी संख्या सीमित कर दी गई थी, जिसके कारण अगले एक महीने तक स्लॉट बुक फुल हो गया था। राज्यपाल ने लंबे समय से रिक्त पदों पर जताई चिंता। राज्यपाल रमेश बैस ने विश्वविद्यालय व कॉलेजों में लंबे समय से रिक्त चल रहे पदों को लेकर चिंता जताई है। उन्होंने कहा है कि शिक्षकों के अभाव में विद्यार्थियों की शिक्षा प्रभावित होती है। यह बहुत ही गंभीर समस्या है। किसी भी हाल में विद्यार्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। राज्यपाल सोमवार को विभिन्न विश्वविद्यालय के कुलपतियों, उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग तथा जेपीएससी के पदाधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक कर रहे थे। उन्होंने कहा कि शिक्षा की स्थिति में सुधार लाना हमारी प्राथमिकता है। सरकारी अस्पतालों में मरीजों के अनुपात में होंगे डॉक्टर। झारखंड के सरकारी अस्पतालों में चिकित्सा व्यवस्था दुरुस्त करने की प्रक्रिया तेज कर दी गई है। बता दें, हर स्तर के अस्पतालों में आवश्यक उपचार की सुविधा उपलब्ध कराने की तैयारी जोर शोर से चल रही है। इसके लिए सबसे पहले राज्य सरकार विभिन्न अस्पतालों में पदस्थापित या प्रतिनियुक्त विशेषज्ञ चिकित्सा पदाधिकारियों की संख्या और कार्यों की समीक्षा करेगी। बता दें, समीक्षा के बाद जिन अस्पतालों में मरीजों की संख्या ज़्यादा होगी, उन अस्पतालों में विशेषज्ञ चिकित्सकों का पदस्थापन क्रमबद्ध तरीके से किया जाएगा। साथ ही कम लोड वाले अस्पतालों के डॉक्टर अधिक मरीज वाले अस्पतालों में भेजे जाएंगे।
शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो पर दो करोड़ गबन का आरोप। राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो समेत पाँच लोगों के खिलाफ अदालत में दाखिल मुकदमे में वादी डेगलाल राम मंगलवार को अदालत नहीं पहुँचे। बता दें, वादी की ओर से उनके अधिवक्ता ने अदालत में समय का आवेदन देते हुए कहा कि कतिपय कारणों से वादी अदालत के समक्ष उपस्थित नहीं हो पाए हैं। उन्होंने अदालत से समय की मांग की है। बता दें, एमपी एमएलए के लिए गठित विशेष अदालत ने समय के आवेदन को स्वीकार करते हुए सुनवाई की अगली तारीख निर्धारित कर दी है। अदालत में मंगलवार को मुकदमे की दूसरी तिथि थी। बता दें, डेगलाल राम ने शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो समेत अन्य के खिलाफ कॉलेज के फंड का षड्यंत्र के तहत फर्जीवाड़ा कर कुल दो करोड़ उनतीस लाख तिरसठ हजार इक्कीस रुपये गबन करने का आरोप लगाते हुए न्यायालय में शिकायतवाद दर्ज कराई थी। पंचायत चुनाव पर बोले राज्य निर्वाचन आयुक्त। राज्य निर्वाचन आयुक्त डॉक्टर डी के तिवारी ने कहा कि झारखंड में पंचायत चुनाव कराने के लिए उत्तर प्रदेश से बैलेट यूनिट मंगाई जाएगी। राज्य में चुनाव की तैयारी के अंतिम चरण में है। राज्य निर्वाचन आयोग को कोविड नाइन्टीन संक्रमण की आशंका के मद्देनजर पचास हजार बैलेट यूनिट की जरूरत है। हाल ही में पंचायत चुनाव कराने वाले उत्तर प्रदेश से बैलेट यूनिट मंगाई जा रही है। राज्य निर्वाचन आयुक्त डॉक्टर डी के तिवारी ने चुनावी तैयारियों को लेकर पंचायती राज सचिव राहुल शर्मा व डीजी ऑपरेशन संजय लाठर के साथ सोमवार को बैठक की। बैठक में चुनाव संपन्न कराने के लिए प्रशासन और पुलिस की तैयारियों पर चर्चा भी हुई। j tet परीक्षा नहीं होने से नाराज अभ्यर्थियों ने सौंपा मांग पत्र। झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा jet आयोजन कराने को लेकर प्रशिक्षित शिक्षक संघ ने सोमवार को राजभवन के समक्ष शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन किया। इसके साथ ही राज्यपाल के नाम एक सूत्री मांग पत्र भी सौंपा। इसके अलावा प्रशिक्षित शिक्षक संघ के प्रतिनिधिमंडल ने शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो और कृषि मंत्री बादल पत्रलेख को भी jet के आयोजन के लिए मांग पत्र सौंपा। बता दें, प्रशिक्षित शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष महिपाल महतो ने बताया कि वर्ष 2016 से अब तक झारखंड में शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन नहीं किया गया है। हजारों अभ्यर्थी शिक्षक प्रशिक्षण प्राप्त कर चुके हैं, लेकिन परीक्षा नहीं होने से अभ्यर्थी मायूस हैं। प्रतिनिधिमंडल ने जल्द से जल्द परीक्षा के आयोजन को लेकर मांग पत्र सौंपा। दुर्गा पूजा को लेकर प्रशासन ने जारी की गाइडलाइन। कोरोना संक्रमण के मामले कम हुए हैं, लेकिन इसका खतरा अभी बरकरार है। बता दें, इस बीच लोक आस्था को देखते हुए सरकार ने दुर्गोत्सव और दशहरा के आयोजन की अनुमति दे दी है। हालाँकि सरकार ने इन आयोजनों के लिए सख्त दिशा निर्देश भी जारी किए हैं। पूजा पंडालों और मंडपों का आकार छोटा होगा। इनमें स्थापित की जाने वाली माँ दुर्गा की प्रतिमाएँ पाँच फीट से ज़्यादा की नहीं होगी। आयोजन के दौरान प्रसाद भोग का वितरण नहीं किया जाएगा। साथ ही 18 साल से कम उम्र वालों को पंडाल में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। बता दें, सोमवार को रांची जिला प्रशासन ने सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन को लेकर शहर की दुर्गा पूजा और रावण दहन समितियों के साथ बैठक की।
दुर्गा पूजा दशहरा के लिए जिला प्रशासन द्वारा जारी किए गए आदेश। मूर्ति का आकार पाँच फीट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मंत्रोच्चारण व पूजन कार्य का सीधा प्रसारण करने के लिए सार्वजनिक संबोधन प्रणाली के उपयोग की अनुमति दी जा सकती है। पूजा विशेष रूप से बनाए गए छोटे पंडालों या मंडपों में की जा सकती है। पूजा पंडाल मंडप के आसपास सजा सजी नहीं की जाएगी। दुर्गा पूजा पंडाल व उसके आसपास कोई भी फूड स्टॉल नहीं लगेगा। यह सुनिश्चित किया जाएगा कि दुर्गा पूजा पंडाल या मंडप को चारों तरफ से घेरा गया हो, आगंतुक इसमें प्रवेश न करे, इसके लिए इसे तीन तरफ से कवर किया जाएगा। भक्तों को पंडाल के सामने बैरिकेड के बाहर से ही दर्शन की अनुमति होगी। टेप, ऑडियो, डिजिटल रिकॉर्डिंग का कोई प्रसारण नहीं किया जाएगा। पंडाल बनाने के लिए किसी भी मार्ग को अवरुद्ध नहीं किया जाएगा। पूजा समितियों की ओर से किसी भी प्रकार का सामुदायिक भोज प्रसाद या भोग वितरण समारोह आयोजित नहीं किया जाएगा। पंडाल मंडप के उद्घाटन के लिए कोई समारोह या कार्यक्रम नहीं होगा। पूजा समितियों द्वारा किसी भी तरह से आमंत्रण जारी नहीं किया जाएगा। वहीं पंडाल में एक समय में 25 से अधिक व्यक्ति मौजूद नहीं होने चाहिए। धन्यवाद।